हेलो साथियों, welcome to royal study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक 2023 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आ चुके हैं। 16 अगस्त 2023 को 2nd shift का एनालिसिस हम कवर करेंगे, जो कि साढ़े बारह से ढाई वाला जो पेपर हुआ है इसको यहाँ पर हम कवर करने वाले हैं। गाइस, इस पीडीएफ के लिए आपको क्या करना है, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, टेलीग्राम चैनल ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद में थ्री स्टेप फॉलो करेंगे आप, आसानी से आपको पीडीएफ मिल जाएगी, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। क्लियर है? इसके अलावा मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक की स्पेशल टेस्ट सीरीज अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं की है तो कर लीजिएगा इसमें एनरोल, क्योंकि काफी अच्छी टेस्ट सीरीज है और काफी ज्यादा डिस्काउंट आपको मिल रहा है। ओनली और नाइनटी नाइन रुपीज में मिल रही है। ये स्पेशल ऑफर चल रहा है, इसके तहत सत्रह अगस्त तक लास्ट डेट है, इसके बाद में ये ऑफर समाप्त हो जाएगा। तो अगर आपने इनरोल नहीं किया है तो कर लीजिएगा। देखिए, इस वीडियो में अपन सारे चारों सब्जेक्ट के बारे में कंप्लीट डिटेल कवर करेंगे, सारे के सारे क्वेश्चंस हमें मिल चुके हैं, सारे कंप्लीट डिटेल के साथ में आपको बताने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज हमें जो क्वेश्चंस भेजे हैं ये पीयूष जी जो कि भोपाल से हैं, इन्होंने भेजे हैं। अंकित सिंह जी जो कि आगरा से हैं, इन्होंने 71 स्कोर किया है। अंजलि रावत जी जो कि दतिया से हैं, इन्होंने 77 स्कोर किया है। तो इन सभी ने काफ़ी अच्छी तरीके से हमें क्वेश्चंस बताने में हेल्प की है। आप भी आपका जब भी एग्जाम हो आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चन जरूर से सेंड करें। एग्जाम सेंटर से जैसे ही आप निकले सबसे पहला आपका यही काम होना चाहिए कि आप हमें क्वेश्चन से रूबरू एक बार करवा दें। क्लियर है? ताकि हम आपके लिए हंड्रेड परसेंट सटीक और बिल्कुल एक्यूरेट एनालिसिस लेकर आ पाएँ, सटीक एनालिसिस आपको प्रोवाइड कर पाएँ। क्लियर है? तो आप जरूर से हमें हेल्प करिएगा क्वेश्चंस को कलेक्ट करने में। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप जब भी एग्जाम हो क्वेश्चंस जरूर से सेंड करें। आइए स्टार्ट करते हैं गाइस। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है उन सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। फर्स्ट क्वेश्चन है आज का हमारा, मौर्य वंश ने गुजरात में कौन सी झील बनवाई थी? सही जवाब रहेगा सुदर्शन झील इन्होंने बनवाई थी। मौर्य साम्राज्य या मौर्य शासन के दौरान बेसिकली इस झील का निर्माण करवाया गया था। गुजरात में सुदर्शन झील का निर्माण मौर्यों के शासन के दौरान किया गया था। सुदर्शन जो झील है ये कृत्रिम जलाशय था और हम इसके बारे में साका शासक रुद्रदामन की उपलब्धियों को रिकॉर्ड करने के लिए दूसरी शताब्दी ईस्वी के संस्कृत में एक शिलालेख से जानते हैं। और शिलालेख में उल्लेख है कि झील तटबंधों और जल चैनलों के साथ मौर्यों के शासन के दौरान एक स्थानीय राज्यपाल द्वारा बेसिकली इसको बनाया गया था। हालांकि एक भयानक तूफान ने तटबंधों को तोड़ दिया और झील से पानी बह गया था। क्लियर है? इसके अलावा रुद्रदामन जो उस समय क्षेत्र में शासन कर रहे थे, इन्होंने दावा किया कि अपने संसाधनों का उपयोग कर अपनी प्रजा पर कोई कर लगाएंगे बिना झील की मरम्मत के, है ना। इसके अलावा रुद्रदामन के शिलालेख से के 300 बरस बाद या 300 वर्ष बाद स्कंद गुप्ता का अध्यादेश भी 455-456 ईस्वी में गुप्त राजा द्वारा किए गए पुनर्विचारों के बारे में बताता है। तो ये बेसिकली डिटेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, भारत में जजिया कर सबसे पहले किसने लगाया था? ये क्वेश्चन आपका फर्स्ट दिन भी बन चुका है एग्जाम में आपकी, है ना। आज भी क्वेश्चन बना है और इसके कई सारे चीज़ें हैं। बाकी यहाँ पर हम आपको क्लियरिफिकेशन दे दे थोड़ा सा इसका कि यहाँ पर मोहम्मद बिन कासिम आपको ऑप्शन में मिला था या कुतुबुद्दीन ऐबक मिला था, दोनों में से एक मिला होगा। जो भी मिला होगा इन दोनों में से आप क्लिक कर सकते हैं, क्योंकि दो तरीके से क्वेश्चंस पूछा जाता है और आपको व्यापम का तो पता ही है, जो सही जवाब रहता है सभी को सही पता रहता है कि ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही जवाब है, फिर भी वो उसको गलत मान लेता है। तो इस वजह से हम दो ऑप्शन आपको बता रहे हैं, उनमें से जो भी पूछा हो आसानी से आप क्लिक कर सकते हैं। क्लियर है। भारत में जजिया कर लगाने का प्रथम जो साक्ष्य है मोहम्मद बिन कासिम कासिम के आक्रमण के बाद देखने को मिलता है और सर्वप्रथम उसने ही भारत के सिंध प्रांत के देवल में जजिया कर लगाया था। इसके बाद जजिया कर लगाने वाला दिल्ली सल्तनत का सुल्तान फिरोज शाह तुगलक था या फिरोज तुगलक था। मुगल साम्राज्य के दौरान जजिया कर उनके संरक्षण में बदले में, है ना, उनके संरक्षण के बदले में क्षेत्र के गैर मुस्लिम नागरिकों पर मुस्लिम शासकों द्वारा लगाया गया करता है। तो क्वेश्चन इस तरह से बनेगा, जजिया कर किस पे लगाया जाता था? गैर मुस्लिमों पर लगाया जाता था। भारत में कुतुबुद्दीन ऐबक ने पहली बार जजिया लगाया था। तो ये कहीं कहीं पर आपको ये मिलेगा और कहीं कहीं पर आपको ये वाला ये मिलेगा, है ना। मोहम्मद बिन कासिम के बारे में कहीं कहीं कुतुबुद्दीन बाबा ऐबक वाला मिलेगा, इसीलिए हमने दोनों डाल दिया है कि आपको ऑप्शन में क्या मिले उस हिसाब से आप क्लिक कर सकते हैं। जजिया को सोलहवीं शताब्दी में मुगल शासक अकबर ने समाप्त कर दिया था। जजिया को मुगल शासक औरंगजेब द्वारा वापस से सत्रहवीं शताब्दी में दोबारा लगाया गया था। अगला क्वेश्चन है, संगीत को किस वेद से लिया गया है? संगीत को सामवेद से लिया गया है। संगीत, गीत संगीत को सामवेद से नाट्यवेद में शामिल किया गया था और नाट्यवेद चारों वेदों की संयुक्त आकांक्षा है। क्लियर है। नाट्यवेद नृत्य, नाटक, संगीत और पद्य का समूह है। वेदों को भारत आर्य सभ्यता का सबसे प्रारंभिक साहित्य अभिलेख माना जाता है। चार वेद है बेसिकली, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और चौथा है अथर्ववेद। तो ये चार वेद है। सामवेद जो है संगीत के बारे में है। सामवेद श्लोकों का संग्रह है। सामवेद ज्यादातर ऋग्वेद से ही लिया गया है और सामवेद 1810 धुन का संग्रह है, धुनों का संग्रह है। सामवेद को उपवेद, गंधर्व वेद भी या फिर सामवेद का उपवेद है गंधर्व वेद, है ना। इस तरह से आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, इनमें से कौन सा कर्नाटक संगीत के अंतर्गत नहीं आता है? तमिलनाडु, महाराष्ट्र, इस तरह से ऑप्शंस दे रखे थे। एक ऑप्शन मध्य प्रदेश भी था, तो आपका मध्य प्रदेश यहाँ से कहीं सही जवाब रहेगा। याद रखिएगा मध्य प्रदेश जो है कर्नाटक संगीत क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। कर्नाटकी संगीत भारतीय शास्त्रीय संगीत के रूपों में से एक है और यह दक्षिणी भारत, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल राज्यों तक सीमित है, जबकि देश के बाकी हिस्सों का शास्त्रीय संगीत हिंदुस्तानी के नाम से जाना जाता है।
कर्नाटक संगीत में मुख्य जोर स्वरों पर दिया जाता है और संगीत पारंपरिक सप्तक रूप में बनाया गया है। संगीत कृति आधारित है और साहित्य या संगीत के टुकड़े की गीतात्मक गुणवत्ता पर अधिक ध्यान केंद्रित ये करता है। बात करें कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति के बारे में, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेगा, 110% क्वेश्चन पूछा जाएगा। कर्नाटक संगीत के त्रिरत्न तीन संगीतकारों को संदर्भित करता है। त्रिरत्न किनको बोला जाता है? त्यागराज, मुथुस्वामी दीक्षितार और श्यामा शास्त्री। ये त्रिमूर्ति है, कर्नाटक संगीत के त्रिमूर्ति हैं। इन तीनों का नाम आप याद रख लेंगे तो ये क्वेश्चन आपका कंफर्म हो जाएगा। और इन्हें कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति के नाम से जाना जाता है। तीनों त्रिमूर्ति तंजावुर तमिलनाडु में रहते थे और संगीत की रचना करते थे। तंजावुर कर्नाटक संगीत की राजधानी रहा है, न केवल इसीलिए कि त्रिमूर्ति वहां रहते थे बल्कि इसलिए भी कि इस स्थान ने लंबे समय तक कर्नाटक संगीत का पोषण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, अठारह सत्तावन की क्रांति का विरोध सबसे पहले किसने किया था? देखिए क्वेश्चन 1st shift में भी बना है आपका कि अठारह सत्तावन की क्रांति कब से शुरू हुई थी। और ये अगला क्वेश्चन है आपका, आज पूछा गया है 2nd shift में ये क्वेश्चन कि अठारह सत्तावन की क्रांति का विरोध सबसे पहले किसने किया था? मंगल पांडे के द्वारा किया गया था। मंगल पांडे पहले सिपाही थे जिन्होंने चर्बी वाले कारतूस का उपयोग करने से मना कर दिया था। अठारह सत्तावन के विद्रोह का सबसे महत्वपूर्ण तात्कालीन कारण था अठारह सौ छप्पन में सेना में एनफील्ड राइफल की शुरुआत की और भारतीय सिपाहियों ने धार्मिक क्षेत्रों के लिए इन एनफील्ड राइफल कारतूसों का उपयोग करने से इनकार कर दिया। एनफील्ड राइफल सिपाहियों को प्रदान की गई थी, तो इनको लोड करने के लिए कागज के कारतूस जिसमें बारूद था उसे दांतों का उपयोग करके फाड़ना पड़ता था और फिर राइफल में लोड करना पड़ता था। उस समय कारतूस गायों और सुअरों की चर्बी से ढके हुए थे, इसीलिए मेरठ के रेजिमेंट के सिपाहियों ने नए कारतूसों का उपयोग करके सेना को ड्रिल करने से इनकार कर दिया। क्लियर है? और हिंदू और मुस्लिम दोनों सिपाहियों ने अपमानित महसूस किया। चर्बी वाले कारतूसों का उपयोग करने से इनकार करने वाले पहले सैनिक मंगल पांडे थे, जो एक समर्पित हिंदू ब्राह्मण थे। उन्हें 29 मार्च अठारह सत्तावन को बैरकपुर में अपने अधिकारियों पर हमला करने के लिए फांसी पर लटका दिया गया था। तो ये डिटेल है पूरी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, कावेरी नदी से संबंधित क्वेश्चन था आपका, एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं मिल पाया है। कावेरी नदी कर्नाटक से निकलती है। गाइस नदियों वाले क्वेश्चंस लगातार बन रहे, नदियों वाला वीडियो हमने दे दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो लोक नृत्य वाला, नदियों वाला ये वीडियोस दे दिए। और भी ज्यादातर जो टॉपिक पर क्वेश्चंस बन रहे हैं उनके वीडियोस आपको डेली बेसिस पर मिलते रहेंगे। क्लियर है? कावेरी नदी का उद्गम जो है कर्नाटक राज्य के पश्चिमी घाट में ब्रह्मगिरी पर्वतमाला की तलकावेरी जो स्थान है यहाँ से होता है और यह बंगाल की खाड़ी में गिरने से पहले 800 किलोमीटर तक बहती है। बाएं किनारे की सहायक नदियों की बात करें कावेरी की, हारांगी, हेमवती, सिमसा और अकारवती, अका, अर्कावती, याद रखिएगा। दाएं किनारे की सहायक नदियों की बात करें लक्ष्मण तीर्थ, कबानी, सुवर्णवती, भयानी यानी कि भवानी, नोयल और अमरावती। इसके अलावा कावेरी बेसिन तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल और केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी जो राज्य है पुडुचेरी, इसमें फैला हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, इलाहाबाद की संधि पर रॉबर्ट क्लाइव और शाह आलम के बीच हस्ताक्षर कब हुआ था? सही जवाब रहेगा 12 अगस्त को सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि पर रॉबर्ट क्लाइव और शाह आलम के बीच हस्ताक्षर हुआ था। सुजाउद्दौला को इलाहाबाद और कड़ा को आ शाह आलम यानी कि शाह आलम द्वितीय को सौंपना पड़ा। उसे युद्ध क्षतिपूर्ति के रूप में कंपनी को 50 लाख रुपए का भुगतान करने के लिए मजबूर किया गया था। उन्हें बलवंत सिंह यानी कि जो बनारस के जमींदार थे, इनको अपनी संपत्ति पर पूर्ण कब्जा देने के लिए भी मजबूर होना पड़ा। इलाहाबाद की संधि पर रॉबर्ट क्लाइव और शाह आलम द्वितीय के बीच भी हस्ताक्षर हुआ था। शाह आलम को इलाहाबाद में निवास करने का आदेश दिया गया था, जिसे ईस्ट इंडिया कंपनी के संरक्षण के तहत सुजोद्दौला उनके द्वारा उन्हें सौंप दिया गया था। और बादशाह को 26 लाख रुपए के वार्षिक भुगतान के एवज में बंगाल, बिहार, उड़ीसा के दीवानी को ईआईसी को देने का फरमान भी जारी करना पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, रासायनिक हथियार निषेध संगठन जिसको ओपीसीडब्ल्यू बोला जाता है, तो ओपीसीडब्ल्यू के वर्तमान में महानिदेशक कौन है? सही जवाब रहेगा फर्नांडो एरियास, आपका करेक्ट आंसर रहेगा। गाइज यहाँ पर देखिए ये नेशनल के करंट अफेयर के जो क्वेश्चन है ये लगातार जो बन रहे हैं ये कहाँ से बन रहे हैं, नई नियुक्तियों से रिलेटेड बन रहे क्वेश्चंस, वर्तमान में कौन क्या से रिलेटेड क्वेश्चंस बन रहे और भी क्वेश्चंस बन रहे। तो इसके लिए एग्जाम टाउन चैनल को आप विजिट कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे देंगे, तो वहां से जो है आप इन सभी इस तरह के क्वेश्चंस को कवर कर सकते हैं, क्योंकि हमने पूरा कवर करवा रखा है आपको, तो आप जाकर चेकआउट करिएगा, डेली बेसिस पर वहां पर वीडियोस आपको मिल रहे हैं। रासायनिक हथियार निषेध संगठन ओपीसीडब्ल्यू का मुख्यालय नीदरलैंड में है, क्लियर है। इसके अलावा यहाँ रासायनिक हथियार कन्वेंशन के लिए अंतर सरकारी संगठन और कार्यान्वयन निकाय है जो 29 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे को लागू हुआ था। ओपीसीडब्ल्यू अपने एक सौ तिरानवे सदस्य राज्यों के साथ में हेग नीदरलैंड में स्थित है और रासायनिक हथियारों के स्थायी और सत्यापन योग्य उन्मूलन को सुनिश्चित करने के लिए वैश्विक प्रयासों की देखरेख करता है। संगठन रासायनिक हथियार कन्वेंशन का पालन करने की वकालत करता है और उसकी पुष्टि करता है जो रासायनिक हथियारों के उपयोग और विनाश को रोकता है। संगठन को 2013 में रासायनिक हथियारों को समाप्त करने के लिए इसके व्यवस्थित प्रयासों के लिए नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अयोध्या के संबंध में एक किताब पूछी थी, उसके लेखक का नाम पूछा था, एग्जैक्ट ये नहीं मिल पाया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी यानी कि सेबी की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? उन्नीस सौ अठासी सही जवाब रहेगा, क्लियर है। भारतीय प्रतिभूति विनिमय board security exchange board of India SEBI जो है भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के अधिक्षेत्र अधिकार क्षेत्र में भारत के में प्रतिभूतियों और वस्तु बाजार के लिए एक नियामक निकाय है। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड का गठन जो है भारत सरकार के एक प्रस्ताव के माध्यम से 12 अप्रैल 1988 को एक गैर संवैधानिक निकाय के रूप में किया गया था, यानी उन्नीस सौ अंठानवे में इसको एक गैर संवैधानिक निकाय के रूप में इसका गठन किया गया था। आगे आगे और देखते जाइएगा, आपको आपको इंपॉर्टेंट चीजें बताते हैं। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड की स्थापना उन्नीस सौ बानवे में एक वैधानिक निकाय के रूप में की गई थी, क्लियर है। तो उन्नीस सौ अट्ठासी में गैर संवैधानिक निकाय के रूप में इसका गठन हुआ था, इसकी स्थापना हुई थी, गठन हुआ था, और एक वैधानिक निकाय के रूप में इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। तो दो क्वेश्चंस थोड़ा सा अगर पैटर्न चेंज कर देंगे आप समझ भी नहीं पाएंगे और आपका आंसर गलत हो जाएगा। तो थोड़ा सा इसको समझिएगा आप क्या क्वेश्चन पूछा जाता है। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के प्रावधान 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को लागू हुए थे और लागू होने वाला क्वेश्चन पूछे तो 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे सही जवाब रहेगा। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड का मूल कार्य प्रतिभूतियों में निवेशकों के हितों की रक्षा करना और प्रतिभूति बाजार को बढ़ावा देना, विनियमित करना होता है। यह निवेशकों के हितों की रक्षा करते हुए नियम और दिशा निर्देश बनाकर भारतीय पूंजी और प्रतिभूति बाजार की निगरानी और विनिमय करता है। सेबी का गठन हुआ 1988 अप्रैल में। भारत सरकार के एक प्रस्ताव के तहत भारत में पूंजी बाजार के नियामक के रूप में इसका गठन किया गया था। किसका? इसको जो किया गया था गैर संवैधानिक निकाय के रूप में किया गया था। सेबी का जो मुख्यालय है मुंबई के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में स्थित है। सेबी का क्षेत्रीय जो कार्यालय है ये अहमदाबाद, कोलकाता, चेन्नई और दिल्ली में स्थित है। इन सभी के बारे में आप याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत सबसे पुराना है? अरावली पर्वत आपका करेक्ट आंसर रहेगा। भूवैज्ञानिक इतिहास के अनुसार अरावली पर्वत सबसे पुराने पहाड़ है। यह भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित है। प्रसिद्ध hill station Mount Abu Aravalli range में स्थित है। माउंट आबू पर स्थित गुरु शिखर अरावली श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है। दिलवाड़ा जो जैन मंदिर है, दिलवाड़ा का दिलवाड़ा मंदिर अरावली रेंज का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल माना जाता है। इसके अलावा इकोनॉमिक्स से रिलेटेड अर्थशास्त्र क्वेश्चंस बने। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में एसएलआर का पूर्ण अर्थ क्या है या पूर्ण रूप क्या है? सांविधिक सांविधिक तरलता अनुपात, स्टेचुरी लिक्विडिटी रेशियो इसको बोला जाता है। बेसिकली एसएलआर ये होता है सांविधिक तरलता अनुपात। यह एक प्रकार का रिजर्व है जो वाणिज्यिक बैंकों को उधारकर्ताओं को अपना पैसा जमा करने से पहले बनाए रखने की आवश्यकता होती है। एसएलआर दरों को विनियमित करना भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति का एक घटक है। भारतीय रिजर्व बैंक बैंकों के लिए अपनी संपत्ति का एक निश्चित अनुपात एसएलआर के रूप में रखने की सीमा निर्धारित करता है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, कोई गाने की लाइन दिया था और पूछा पूछा गया था आपसे कि कौन सा गाना है, आप बताइएगा। इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था, एग्जैक्ट नहीं मिल पाया है। कृष्णा राजा सागर बांध किस नदी पर बनाया गया है, ये क्वेश्चन बना है। कावेरी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए कृष्णा राजा सागर बांध है, ये जो बांध है 1924 में कावेरी नदी के आर पार बनाया गया था। यह मैसूर के झीलों के लिए पानी का मुख्य स्रोत है। इस पानी का इस्तेमाल मैसूर और मांड्या में सिंचाई के लिए बेसिकली किया जाता है। यह कर्नाटक की राजधानी मैसूर, मांड्या और लगभग पूरे बेंगलुरु शहर के लिए पीने का पानी का मुख्य स्रोत रहा है। क्लियर है। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू द्वारा आधुनिक भारत के लिए मंदिरों के दर्शन करने से बहुत पहले विश्वेश्वरैया ने पहले से ही इसका निर्माण किया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, सी डबल आर यानी सी आर आर नगद आरक्षित अनुपात ये होता है, ये क्या है? तो यह है जमा का वह अंश जो वाणिज्यिक बैंकों को आरबीआई के पास रखना चाहिए, ये होता है नगद आरक्षित अनुपात। नगद आरक्षित अनुपात वाणिज्यिक बैंकों को केंद्रीय बैंक के पास एक निश्चित न्यूनतम राशि जमा आरक्षित राशि जो है आरक्षित के रूप में रखनी होती है। क्लियर है। बैंक की कुल जमा राशियों के मुकाबले भंडार में रखे जाने के लिए आवश्यक नकदी का प्रतिशत नगद आरक्षित अनुपात कहलाता है। नगद आरक्षित या तो बैंक की तिजोरी में जमा होता है या आरबीआई को भेजा जाता है। बैंक निगमित या व्यक्तिगत उधारकर्ताओं को सीआरआर पैसा उधार नहीं दे सकते हैं।
बैंक निवेश के उद्देश्यों के लिए उस पैसे का उपयोग नहीं कर सकते हैं। क्लियर है? अगले अपन इंपॉर्टेंट और चीज़ें मैं बता दूं आपको, एसएलआर हम कवर कर चुके हैं। जमा का न्यूनतम प्रतिशत है जिसे एक वाणिज्यिक बैंक को तरल नकदी, सोना या अन्य प्रतिभूतियों के रूप में बनाए रखने होता है, तो ये सी एसएलआर होता है। एक होता है बैंक दर, यहाँ ब्याज दर है जिस पर एक देश का केंद्रीय बैंक घरेलू बैंकों को पैसा उधार देता है, अक्सर बहुत ही अकाल्पनिक ऋण के रूप में ये होता है। इसके अलावा एक रेपो रेट होता है, यहाँ दर, यहाँ वह दर है जिस दर पर, जिस पर किसी देश का केंद्रीय बैंक धन की किसी भी कमी की स्थिति में वाणिज्यिक बैंकों को धन उधार देता है, तो ये रेपो रेट होता है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, मुद्रास्फीति के दौरान मुद्रा के मूल्य में वृद्धि होगी या कमी होगी? तो मुद्रास्फीति के दौरान मुद्रा के जो मूल्य होता है इसमें कमी होती है, घटता है, कमी होती है। मुद्रास्फीति के दौरान मुद्रा का जो मूल्य घट जाता है। मुद्रास्फीति वस्तुओं और सेवाओं के मूल्यों स्तरों में लगातार वृद्धि है जिससे मुद्रा की क्रय शक्ति में गिरावट आती है। मुद्रास्फीति के कारण जो कारण क्या है मुद्रास्फीति के, तो अधिक धन मुद्रित करना, उत्पादन लागत में वृद्धि कर बढ़ता, उत्पादन लागत में वृद्धि, इसके अलावा कर बढ़ता है, विनियम विनियम दरों में गिरावट, शुद्ध या अन्य घटनाएं जो अस्थिरता पैदा करती हो और अर्थव्यवस्था में मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि, ये कुछ कारण है मुद्रास्फीति के। क्लियर है? इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब लागू किया गया था? उन्नीस सौ छियासी में किया गया था। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जम्मू कश्मीर सहित पूरे भारत में लागू है। उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ छियासी को इसको लागू किया गया। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरपन के तहत अधिनियमित किया गया है और इसे पर्यावरण के संरक्षण और सुधार प्रदान करने के उद्देश्य से अधिनियमित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, वंदे मातरम गीत किसने लिखा? बंकिम चंद्र चटर्जी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। वंदे मातरम बंकिम चंद्र बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा लिखा गया था और यह भारत का राष्ट्रगीत है। यह पहली बार अठारह सौ सत्तावन के दशक अठारह सौ पचहत्तर के वर्ष में संस्कृत भाषा में रचा गया था। बाद में उन अठारह सौ बयासी में क्लियर है, यह बंगाली उपन्यास आनंदमठ पर शामिल किया गया था। यह गीत उन लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत है जिन्होंने स्वतंत्रता के लिए संघर्ष किया है। इसे पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अठारह सौ छियानवे में गाया गया था। तो ये डिटेल है पूरी। इसके अलावा सरदार पटेल जी से रिलेटेड एक क्वेश्चन बना है, ये एग्जैक्ट नहीं मिल पाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन बना है, परमाणु अनुसंधान केंद्र के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा अजीत कुमार मोहंती, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गाइज ये वर्तमान में कौन क्या से रिलेटेड क्वेश्चन है और नई अपॉइंटमेंट नई नियुक्तियों से रिलेटेड क्वेश्चन आपका है। क्लियर है? तो एक काम कर रहे हैं हम आपके लिए, एग्जाम टाउन जो चैनल है इसको सब्सक्राइब करके रखिएगा। कल सुबह है ना, कल मॉर्निंग में आपको एक वीडियो देंगे हम, भारत में वर्तमान में जो जितने भी नई नियुक्तियां हुई है सभी का टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस करवा देंगे आपको कहां पर, एग्जाम टाउन चैनल पर। तो उसमें से जितने भी देखिए डेली बेसिस पर ये अपॉइंटमेंट वाले क्वेश्चंस आपके बन रहे हैं तो आप जरूर से देखिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को नहीं किया है तो आप जैसे ही वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, है ना। तो और भी वीडियोस वहां पर डेली बेसिस पर मिल रहे हैं तो आप जरूर से एक बार विजिट कर लीजिएगा एग्जाम टाउन चैनल को।
परमाणु अनुसंधान केंद्र के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? अजित कुमार मोहंती है। अजित कुमार मोहंती जो एक प्रसिद्ध भौतिकी विज्ञानी है और भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बीएआरसी के निदेशक के रूप में भी कार्य करते हैं। इनको परमाणु ऊर्जा आयोग के नए अध्यक्ष और परमाणु ऊर्जा विभाग के सचिव के रूप में चुना गया है। इस नियुक्ति का मतलब यह है कि वह भारत के परमाणु कार्यक्रम की देखरेख और गैर सैन्य उद्देश्यों के लिए परमाणु ऊर्जा के उपयोग की खोज के लिए जिम्मेदार होंगे। मोहंती जो है ये किसकी जगह लेंगे? एन व्यास की जगह ये इन्होंने ली है। ये पूरे क्वेश्चन है बीसों के बीसों क्वेश्चन क्लियर है? तो एग्जाम टाउन चैनल पर विजिट कर लीजिएगा, नहीं किया है तो यहाँ पर हम आपको कल मॉर्निंग में वीडियो दे देंगे जिससे आपकी सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस बन रहे हैं, तो आप जरूर से एक बार विजिट करिएगा। ये स्पेशल ऑफर चल रहा है, स्वतंत्रता दिवस स्पेशल ऑफर गाइस, और इस ऑफर के तहत आप हमारे सभी कोर्सेज पर 90% तक की छूट पा सकते हैं। 17 अगस्त लास्ट डेट है, अगर आपने इनरोल नहीं किया है तो कर लीजिएगा। ये जो टेस्ट सीरीज है पुलिस कांस्टेबल की ओनली और नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिल रही है। सब इंस्पेक्टर की भी काफ़ी कम प्राइस में आपको मिल रही है। इसके अलावा हमारी बुक्स वगैरह हैं और भी कई सारी चीज़ें हैं, तो आप जरूर से एक बार विजिट कर लीजिएगा एप्लीकेशन पर। यहाँ पर आप जाकर कंप्लीट डिटेल इनके बारे में देख सकते हैं। बात करें गाइस साइंस की। साइंस का जो पहला क्वेश्चन बना है ये बना है कि इस तरह से क्वेश्चंस यहाँ पर आपके बन रहे हैं। घरेलू जानवर आपको बताना है जो दूध देता है। दो घरेलू जानवर बताइए जो दूध देते हैं, तो इनका नाम है गाय और भैंस। गाय भैंस आपका यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है बॉटनिकल से रिलेटेड तीन से चार क्वेश्चंस आपके बने हैं। प्रकाश संश्लेषण से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपका पूछा गया है। क्या क्वेश्चन बना है? एक क्वेश्चन बना है प्रकाश संश्लेषण से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा कथन सही है? बिना यानी कि दवाई बिना डॉक्टर की सलाह से नहीं लेना चाहिए, है ना। दवाई बिना डॉक्टर की सलाह से नहीं लेना चाहिए और दवाई ले लेने से रोगों का उपचार सही से नहीं हो पाता है। सही पूछा है आपसे, फर्स्ट वाला सही है। अगला क्वेश्चन पूछा गया पादप जगत का वर्गीकरण से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है। एग्जैक्ट ये भी नहीं मिल पाया। कोशिका से रिलेटेड क्वेश्चन मिल आपका पूछा गया है और डेली बेसिस पर बन रहे कोशिका से रिलेटेड। समतल दर्पण की फोकस दूरी कितनी होती है ये पूछा गया है। तो समतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है ये अनंत होती है। अनंत यहाँ से आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है गाइस? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। इसी तरह के क्वेश्चंस आपके डेली बेसिस पर पूछे जा रहे हैं और मैं साइंस में यही कहना चाहूँगा आपसे गाइस कि आप कुछ और ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है आपको। आप जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं उन्हीं क्वेश्चंस को अगर उन्हीं का रिवीजन करेंगे तो आप ज़्यादा बेनिफिट में रहेंगे। यानी कि क्वेश्चंस वहीं से आ रहे हैं, कुछ नया यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है। जो ऑलरेडी पूछे जा चुके क्वेश्चन है वही आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। कौन सी धातु 25 डिग्री तापमान पर द्रव में रहती है? तो इसका जो नाम है यह है पारा। कौन सी धातु 25 डिग्री तापमान पर द्रव में रहती है? तो पारा आपका यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधों द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? तो ये जो गैस है ये है ऑक्सीजन गैस, आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है शैवाल और कवक से मिलकर क्या बनता है? तो लाइकेन बनता है, आपका करेक्ट आंसर रहेगा।
जड़ और तना पूर्ण रूप से किसमें विकसित होता है? तो ये देख लीजिएगा इसका राइट आंसर क्या था या कुछ और भी क्वेश्चन था। समुद्री लहरें कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की होती है। ये क्वेश्चंस बेसिकली आपके पूछे गए हैं साइंस में। बात करें मैथ्स की तो मैथ्स में अनुपात समानुपात से क्वेश्चंस बने हैं, दो क्वेश्चंस बेसिकली पूछे गए हैं। इसके अलावा सरलीकरण से दो से तीन क्वेश्चंस बने, एस I C I से चार से पाँच क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं। क्लियर है? इसके अलावा परसेंटेज से दो से तीन क्वेश्चंस बने हैं, क्षेत्रमिति से दो से तीन क्वेश्चंस बने हैं। इसके अलावा लाभ हानि से एक क्वेश्चन आपका पूछा गया है, लाभ हानि से एक क्वेश्चन आपका बना है। याद रखिएगा इन टॉपिक को। और गाइज यहाँ पर आप ये जो टॉपिक ज़्यादातर पूछे जाते हैं, जैसे कि S I C I daily basis पर आया, क्षेत्रमिति, परसेंटेज आपका आ रहा है, प्रॉफिट लॉस से क्वेश्चंस बन रहे हैं, आपके विभाज्यता के नियम से चार चार क्वेश्चंस बन रहे हैं, L C M H C F से क्वेश्चंस बन रहे हैं डेली बेसिस पर। तो हमारा सिंपल सा कहना यह है कि आप ज़्यादा कुछ और पढ़ने की बजाय इन टॉपिक पर अगर ज़्यादा फोकस करेंगे और अगर इन टॉपिक पर जो भी टॉपिक आपसे नहीं बन रहा है, जिसमें भी आपके क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं, उन टॉपिक पर अगर आप ज़्यादा फोकस करेंगे तो आप ज़्यादा फायदे में रहेंगे। ये सिंपल सा हमारा कहना है कि किस तरह के क्वेश्चंस बन रहे हैं उस पर आपको फोकस करना है। तो औसत से क्वेश्चंस बन रहे हैं, आयु से दो क्वेश्चंस बने, औसत से भी दो क्वेश्चंस बने, बोडमास से क्वेश्चंस बने, संख्या पद्धति से क्वेश्चंस बने, इनसे क्वेश्चंस आपके बन रहे हैं, इन पर आप फोकस करिएगा। बात करें रीजनिंग में, तो रीजनिंग में देखिए मिसिंग नंबर से तीन से चार नंबर के क्वेश्चंस बन रहे हैं, तीन से चार मिसिंग नंबर। कोडिंग डिकोडिंग से तीन से चार क्वेश्चंस बने हैं, अल्फाबेट सीरीज से तीन से चार से पाँच क्वेश्चंस बने हैं। इसके अलावा दर्पण प्रतिबिंब से पाँच से छः क्वेश्चंस पूछे गए हैं। क्लियर है? पाँच से छः क्वेश्चंस दर्पण प्रतिबिंब से पूछे हैं। कथन निष्कर्ष से तीन से चार क्वेश्चंस पूछे गए हैं। इसके अलावा रक्त संबंध से दो क्वेश्चंस बने हैं आपके। क्लियर है? इसके अलावा दिशा निर्देशन से तीन से चार क्वेश्चंस बने हैं। नंबर सीरीज से क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं। इसके अलावा बैठक व्यवस्था से एक क्वेश्चन बनाए, सिलोजिज्म से भी क्वेश्चंस बनाए, रैंकिंग से क्वेश्चंस बनाए। तो इन सभी टॉपिक को आप अच्छे से कवर करिएगा। क्लियर है? यहीं से डेली बेसिस पर आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं, कुछ और नया यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है। क्लियर है गाइज? एग्जाम टाउन पर विजिट नहीं किया है तो जरूर से कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रख लीजिएगा। ये स्पेशल ऑफर चल रहा है, अगर आपने इनरोल नहीं किया कर लीजिएगा। सत्रह अगस्त लास्ट डेट है इसकी, इसके बाद में ये ऑफर समाप्त हो जाएगा। ये कुछ ऑनलाइन कोर्सेज टेस्ट सीरीज है हमारी, इन पर अगर आपने विजिट नहीं किया है तो इनका डेमो चेकआउट कर लीजिएगा। इनके बारे में कंप्लीट डिटेल आपको एप्लीकेशन पर मिलेगी, एप्लीकेशन पर जाकर आप कंप्लीट डिटेल इनके बारे में ले सकते हैं। क्लियर है गाइस? इसके अलावा इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आपको क्या करना है, इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आपको क्या करना है, टेलीग्राम को चैनल को ज्वाइन कर लेना है, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। दोनों की लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से जाकर आप इनरोल कर सकते हैं। एप्लीकेशन को अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो कर लीजिएगा। इसके बाद में थ्री स्टेप फॉलो करेंगे, आसानी से आपको पीडीएफ मिल जाएगी, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। क्लियर है गाइस? इस वीडियो की पीडीएफ के लिए ये सिंपल स्टेप हमने बता दिया, ये फॉलो कर लीजिएगा, आपको मिल जाएगी। इस वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। और साथ ही अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखें, ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। क्लियर है गाइस? तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।